हमको आर्टिकल 370 के बाद में बोला पंडित वापस आए। कहाँ से पंडित वापस आएगा? अगर उसके साथ यही किया जाएगा, हम कहाँ जाएँ? किसके माथे पे जाके अपना दरवाज़ा खड़खड़ाएँ?
तो इट वॉज़ वेरी एम्बेरसिंग कि हम अपने घर में, अपनी ज़मीन पे, अपनी जगह पे आने के बाद हमारे को बाहर निकाला जा रहा है।
कहाँ है तहसीलदार साहब? कहाँ है नायब तहसीलदार साहब? कहाँ है रेवेन्यू के डिपार्टमेंट के लोग? आज भी कोर्ट के ऑर्डरों के बाद भी वहाँ घर बन रहा है।
कोर्ट में ये जानने की कोशिश की कि उनके पास कौन से कागजात है जो उन्होंने मकान तामीर किए हैं उस ज़मीन पर। ये कहने वाले कौन लोग थे?
वहीं के लोग, वहीं के जो अंदर के लोग हैं, एक फ़ोन आया, उस फ़ोन के ऊपर में ये सब एक्शन है। आज भी हम तब भी बाहर निकाले गए थे, हम आज भी बाहर निकाले जा रहे हैं।
पैसे किसको दिए हैं उन्होंने?
पैसे उनने थर्ड पार्टीज़ को दिए, वो ना तो उसके मालिक थे, ना तो उसके कुछ और थे, ना उनके पास कोई अथॉरिटी थी, वो पैसे देते गए as per their statement and as per
हमें बताइए कि आपके पास
हमें यहाँ बोला गया कि आप यहाँ से जाइए, नहीं तो आपको धक्का मार के बाहर निकाल देंगे।
रिसेंट कोई इंतखाब इसमें मौजूद है जो इनके नाम पर दिखाता है कि वो ज़मीन इनके नाम की है?
देखिए,
मैं अब एक नया मंदिर बनाना चाहता हूँ, मैं वहाँ पे अपना घर बनाना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे रहना चाहता हूँ। ये मेरा घर है, ये मेरी ज़मीन है, ये मेरा वतन है।
आप कहते हैं वो गरीब लोग हैं, अगर गरीब लोग हैं तो आप जाके देखिए करोड़ों का मकान बन, बना हुआ है, हमारे पास तो रहने के लिए घर भी नहीं है।
जो आर्डर्स का अमल दरामद होना चाहिए, क्या आपको लग रहा है कि नहीं हो रहा है?
बिल्कुल नहीं हो रहा सर, अगर हो रहा होता तो अब तक ये जगह मेरी ज़मीन मेरे को वापस मिल चुकी होती।
कोर्ट ने डिसीजन दिया है कोई?
यस, 2003 में कोर्ट ने एक ऑर्डर किया है। उस ऑर्डर में कोर्ट ये कहता है कि ज़मीन को रिट्रीव किया जाए।
वो ऑर्डर इसमें मौजूद है?
बिल्कुल मौजूद है।
जरा आप हमें दिखाइए, क्योंकि हम नाजरीन को भी बताना चाहते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं ज़र गुलजार और आप देख रहे हैं बोल कश्मीर के लब तेरे आज़ाद है।
बिल्कुल मौजूद
नाजरीन, 1990 में हमारे लिए, कश्मीरियों के लिए खुसूसन मैं ये बात करूंगा, उस वक्त कोहराम मच गया जब यहाँ हमने ये खबर सुनी कि कश्मीरी पंडित बरादरी कश्मीर से कूच कर गई, माइग्रेशन कर गई रात के अंधेरों में। और आज उसी माइग्रेटेड एक फैमिली ने बारामूला आकर आज फिर ये दावा दोहराया और उनका कहना है कि आज हम जब हम पुश्तैनी ज़मीन पर पहुँचे तो हमें फिर से एक बार घर से बेघर करने की कोशिश की जा रही है। नाजरीन, मामला यह है कि सोपोर अलसबा कॉलोनी में दावा करने वाले अशित खन्ना जी, इनका कहना है कि हमारे दो सौ छप्पन कनाल अराजी पर नाजायज़ कब्जा माफिया ने वहाँ पर उन्नीस सौ नब्बे में हमारी माइग्रेशन के बाद कब्जा जमाया और उसके बाद फौरी तौर उन्होंने उस ज़मीन को फरोख्त करने की कोशिश की, कोशिश किया, उन्होंने फरोख्त किया और इस तरह एक सौ सैंतीस कनाल अराजी पर इस वक्त एक कॉलोनी वहाँ पर बनफ्स नफीस वहाँ पर मौजूद है अलसपा कॉलोनी के नाम पर। लेकिन जब आज अशद जी अपने शरीक हयात को लेकर वहाँ अपनी ज़मीन पर सिर्फ नज़र मारने की गरज से और वहाँ पर तामीर जो मंदिर था उस मंदिर में इबादत करने की गरज से या पूजा करने की गरज से जब वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ पर मुकामी लोगों ने उनको वहाँ से खदेड़ा, बाहर निकाला। क्या वजह है कि अशद कुमार ने इतने बहुत ख़तरनाक अल्फाज का इस्तेमाल फिर एक बार किया है कि मुझे एक बार फिर बेघर करने की कोशिश की जा रही है। सीधा तौर बात करेंगे, हमारे साथ शरीक गुफ्तगू है। दाएं ओर से हमारे साथ अशद जी जो वारिस है उस पुश्तनी ज़मीन के, तो हमारे बाएं ओर बात करने के लिए मौजूद है इनके लीगल एडवाइज़र और काउंसल जो यहाँ पर हमारे साथ मौजूद है। और इसी तरह इनकी शरीक हयात जो वहाँ पर आज अपनी ज़मीन पर, अपने खेत पर गई थी, वहाँ पर पूजा करने की गरज से गई थी, लेकिन इनको बाहर निकाला गया है। वाज़ेह रहे कि इनका मकसद और मुद्दा था कि अपनी ज़मीन पर जाकर सिर्फ पूजा करना था, न कुछ और मसला नहीं था, लेकिन उनको वहाँ पर खदेड़ा गया है। बराह रास्त बात करते हैं अशद जी के साथ। जी अशद जी, हमें बताइए कि आपने कहा कि हम आज अपनी पुश्तनी ज़मीन वाक़ा अलसबा कॉलोनी दुआबगा, जब आप वहाँ पर पहुँचे तो क्या वाक़ा हुआ आपके साथ?
देखिए, ये अलसफ़ा कॉलोनी खन्ना ऑर्चर्ड के नाम से मशहूर थी। आज जब हम वहाँ गए हैं अपने पुश्तैनी मंदिर और एक कुएं के ऊपर, जो बचपन से हम लोग जिसका पानी पीते रहे हैं और हम लोगों के लिए वो एक इबादत से कम जगह नहीं है, मगर ना तो वो मंदिर रहा और जो कुएं की हालत थी वो बहुत बुरी थी। और मैं सिर्फ वहाँ जाके हाथ जोड़ के परमात्मा से प्रार्थना करी कि <clears throat> सब कुछ ठीक हो जाए, मगर मेरे को फिर वहाँ से निकाला गया। मैं अपनी वाइफ को लेके गया, उसको मैं बता रहा था कि मैंने बचपन में यहाँ झूले झूले हैं, यहाँ खेला हूँ, मेरा जो घर था वो तो उन्होंने जला दिया। अब मैं अपना घर वहाँ बनाना चाहता हूँ, वहाँ जाके रहना चाहता हूँ। मैं किसान का बेटा हूँ और <clears throat> किसान ही रहना चाहता हूँ, मगर मेरे को ये करने से रोका जा रहा है। मुझे हाई कोर्ट से भी रिलीफ मिला, मुझे <clears throat> एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा रिलीफ मिला, मगर उसके ऊपर कोई एक्शन आज तक हुआ नहीं। एडीसी के पास गया, तहसीलदार के पास गया, नायब तहसीलदार के पास गया, अभी तक किसी ने मेरी कोई मदद नहीं करी।
तो आज क्या वाक़ा पेश आया?
आज मैं सिर्फ अपनी वाइफ को दिखाना चाहता था कि ये हमारी पुश्तैनी ज़मीन है, तो हमारे को वहाँ से ये बोला गया कि आप ये ट्रेसपासिंग कर रहे हैं, आप यहाँ पे कैसे आए हैं, क्यों आए हैं। मैं अपनी ज़मीन पे गया हूँ और अपनी ज़मीन पे जाना अगर गुनाह है तो मैंने आज गुनाह करा है।
तो हमें बताइए कि कुल कितनी अराजी थी जो आपके नाम की ज़मीन है वहाँ पर?
सर, ये खन्ना ऑर्चर्ड जो उनका था 612 कुनाल का था, जिसमें से कि मेरे वालिद साहब के नाम पे जो मेरे को बताया गया था वो 400 कुनाल के आसपास था, मगर आज की डेट में पेपरों में दो सौ सत्तावन कुनाल ज़मीन ये मेरे को दिखा रहे हैं। मैं कहता हूँ मेरे को वही वापस कीजिए, कम से कम मैं अपना घर तो बनाऊँ, मैं यहाँ पे अपना काम तो शुरू करूँ। मैं वापस आना चाहता हूँ, मगर मेरे को ये लोग फिर बार बार जो उनसे रास्ता दिखाते हैं कि ये आपकी जगह नहीं है।
आपकी जो सुनवाई हो रही है यहाँ पर हाई कोर्ट की जानिब से या दूसरे कोर्टों की जहाँ पर आपको जाना चाहिए था, वहाँ पर जो सुनवाई हो रही है आपकी, तो सुनवाई का जो आ, जो आर्डर्स का अमल दरामद होना चाहिए, क्या आपको लग रहा है कि नहीं हो रहा है?
बिल्कुल नहीं हो रहा सर। अगर हो रहा होता तो अब तक ये जगह मेरी ज़मीन मेरे को वापस मिल चुकी होती।
तो आप क्यों कह रहे हैं कि मुझे फिर एक बार बेघर करने की साजिशें रचाई जा रही है?
क्योंकि मेरे को मेरी ज़मीन से बाहर निकाला जा रहा है कि आप ट्रेसपासिंग कर रहे हैं। मैं तो वहाँ मंदिर देख में गया था कि अपना मंदिर देखूं, अपने कुल देवता कुल देवी के मंदिर में माथा जाके टेकूं, मगर वो मंदिर है ही नहीं वहाँ पे। मैं अब एक नया मंदिर बनाना चाहता हूँ, मैं वहाँ पे अपना घर बनाना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे रहना चाहता हूँ। ये मेरा घर है, ये मेरी ज़मीन है, ये मेरा वतन है।
जो आपके साथ वहाँ पर जो वहाँ पर गई थी वो आपकी शरीक हयात हैं और उनके साथ भी बदतमीजी की गई है।
जी, मेरी वाइफ है। उनको भी यही कहा गया कि आप जो सा है यहाँ पे कैसे आई हैं, क्यों आई हैं, क्या करने आई हैं। तो इट वॉज़ वेरी एम्बेरसिंग कि हम अपने घर में अपनी ज़मीन पे अपनी जगह पे आने के बाद हमारे को बाहर निकाला जा रहा है।
नाज़रीन, मैं जानना चाहूँगा कि बराह रास्त इसके साथ जो इसके शरीक हयात थी उनसे भी जानने की कोशिश करूँगा कि जब वो वहाँ पर पहुँची तो कश्मीरियों ने खुसूसन वहाँ पर जो इस वक्त जिन्होंने मकानात तामीर किए हैं या दूसरे किस्म के कुछ तामीरात खड़ी कर दी हैं और रास्ते भी बनाए हैं, मस्जिद शरीफ भी तामीर की हुई है, और मैं इसकी शरीक हयात से जानने की कोशिश करूँगा कि उनका क्या कहना है कि जब वो वहाँ पर पहुँची तो क्या हुआ उनके साथ। जी, क्या वाक़ा पेश आया आपके साथ?
जनाब, हम लोग वहाँ गए थे कि हम अपनी कुल देवी की पूजा करें और वो कुआँ जिससे हम पानी पीते हैं, जो हमारे घरों को, हमारे पेड़ों को, सबको पानी देता है, उसकी एक पूजा करने के लिए गए थे, जिसको हमें नहीं करने दिया गया। वहाँ मंदिर है ही नहीं और हमें यहाँ बोला गया कि आप यहाँ से जाइए, नहीं तो आपको धक्का मार के बाहर निकाल देंगे।
ये कहने वाले कौन लोग थे?
वहीं के लोग थे, वहीं के जो अंदर के लोग हैं। एक फोन आया, उस फोन के ऊपर में ये सब एक्शन हुआ। आज भी हम तब भी बाहर निकाले गए थे, हम आज भी बाहर निकाले जा रहे हैं। हम गवर्नमेंट के दरवाजों पे धक्के खा खा के परेशान हो गए हैं। हम तीस साल से इसको लड़ रहे हैं। कोर्ट हमारे फेवर में ऑर्डर देती है, आगे जो लोग हैं वो उसको, उसके ऊपर कोई तामील करता ही नहीं है। आज गवर्नमेंट ने हमको आर्टिकल 370 के बाद में बोला पंडित वापस आए, कहाँ से पंडित वापस आएगा अगर उसके साथ यही किया जाएगा? हम कहाँ जाएं? किसके माथे पे जाके अपना दरवाजा खड़खड़ाएं? किसके पास जाएं? कोर्ट है, कोर्ट ने ऑर्डर दिया, क्यों नहीं जो कस्टोडियन है हमारे लिए वो क्यों नहीं एक्शन लेती? आज भी घर बन रहे हैं उसके ऊपर में। कहाँ है तहसीलदार साहब, कहाँ है नायब तहसीलदार साहब, कहाँ है रेवेन्यू के डिपार्टमेंट के लोग? आज भी कोर्ट के ऑर्डरों के बाद भी वहां घर बन रहा है। आप कहते हैं वो गरीब लोग हैं, अगर गरीब लोग हैं तो आप जाके देखिए करोड़ों का मकान बन, बना हुआ है। हमारे पास तो रहने के लिए घर भी नहीं है।
नाजरीन, इनका लीगल लीगल एडवाइज़र हमारे साथ यहाँ पर तशरीफ़ फरमा है हमारे बाईं ओर, और इनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि जैसे कि अरशद जी ने कहा है कि दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे से हमने आ, आ, इसका कोर्ट का रुजू किया है और 2003 में एक फैसला भी आया है और आज तक वो इम्प्लीमेंट नहीं हो सका। उसके बाद बाद मुतवातिर कई आर्डर्स भी आए हैं। ये जाने जाने की कोशिश करेंगे हम आ, जो इनके लीगल एडवाइज़र हैं उनसे जाने की कोशिश करेंगे क्या वाक़ा पेश आया है और क्यों आर्डर्स को इम्प्लीमेंट क्यों नहीं किया जा रहा है। जी आ, हमें बताइए कि आप इनके लीगल एडवाइज़र हैं और काउंसल हैं, तो आपके साथ और भी होंगे, आपकी टीम होगी, तो हमें बताइए कि पहला ऑर्डर कब मिला इनके हक में?
जी। देखिए, जब इनके वालिद साहब दर्शन लाल खन्ना जी कश्मीर छोड़ के या यहाँ से निकाल निकाले गए, उसके बाद दर्शन लाल खन्ना जी की इल्मियत में ये बात आती है कि उनकी जो वरासत है उस पर कुछ लोग काबिज़ हो गए हैं। जब उनकी इल्मियत में ये बात आती है तो वो रुख करते हैं कोर्ट की तरफ, वो रुख करते हैं अथॉरिटीज़ की तरफ कि मेरी ज़मीन पे कुछ लोग काबिज़ हो रहे हैं। उसके बाद केस चलता है, बहुत जगह बहुत फोरम्स में केस चलता है, तो आखिरकार ये केस पहुंचता है ऑनरेबल हाई कोर्ट में। ऑनरेबल हाई कोर्ट 2003 24 ग्यारह 2003 को ऑनरेबल हाई कोर्ट एक ऑर्डर पास करती है। उस ऑर्डर में आ, वर्दी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो जो 1997 एक्ट जो है माइग्रेंट एक्ट, उसमें कस्टोडियन जिस जिसको कस्टोडियन के पावर्स तब दिए गए थे। हालांकि आज वो पावर्स तहसीलदार, एसडीएम साहब, एडीसी साहब उनको भी कन्फर किए गए हैं, लेकिन तब उस टाइम पे खाली वो पावर्स एक, एक डीएम के पास होते थे। तो डीएम को डायरेक्ट किया गया 2003 में कि इनकी ज़मीन इनकी ज़मीन जो है उसको परस्यू किया जाए, उस ज़मीन को रिट्रीव किया जाए as per the act of 1997। तो इमीडिएटली तब के then DM वो एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, लेकिन जो शर पसंद अनासर होते हैं वो उस कमेटी के ऑर्डर को चैलेंज करते हैं फाइनेंशियल कमिश्नर के पास।
कुछ टाइम केस चलता है, फाइनेंशियल कमिश्नर कहता है कि ये जो लोग वहाँ पे काबिज़ है, चाहे वो कानूनी तौर काबिज़ है या गैर कानूनी तौर काबिज़ है, इनको एक अपॉर्चुनिटी दी जाए ताकि ये कहें कि ये वहाँ पे किस तरह रह रहे हैं, बाई बाई व्हाट अथॉरिटी ये वहाँ पे काबिज़ है। तो उनको एक अपॉर्चुनिटी दी जाती है, बहुत टाइम केस चलता है, तो फाइनली क्या होता है कि आ, वो आदमी जो शर अनासिर वहाँ पे इंसान है या कोई लोग है जो गैर कानूनी, क्योंकि अगर कोई कानूनी तौर वहाँ पे काबिज़ होगा, ज़ाहिर बात है वो तो कोर्ट अप्रोच नहीं करेगा, वो तो फ्रिवलेस लिटिगेशन फाइल नहीं करेगा। ज़ाहिर बात है जो गैर कानूनी वहाँ पे रह रहे हैं उन्होंने हाई कोर्ट में पिटिशन की, वो पिटिशन डिसमिस हो गई।
आपने कभी मांग की है उन लोगों से जो आ, सामने आ रहे हैं, जिन्होंने वहाँ पर अपने मकानात या दूसरे तामीरात खड़ी कर दी हैं, कोर्ट में ये जाने की कोशिश की कि उनके पास कौन से कागजात है जो आ, उन्होंने मकान तामीर किए हैं उस ज़मीन पर?
देखिए, हमें उनसे पूछने की क्या ज़रूरत है, जब कोर्ट जब केस कोर्ट में चल रहा है, उन बंदों ने एप्लीकेशन की है, पिटिशन किया कि उन्हें उन्हें भी इसका फरीक बनाया जाए, इस केस का फरीक। कुछ बंदे आए, उनको फरीक बनाया गया, लेकिन बावजूद उनके वो इस केस के फरीक है जो हमारा हाई कोर्ट में केस है, तब भी हाई कोर्ट ने ये ऑर्डर पास किया कि इस ज़मीन को रिट्रीव किया जाए। इसका इसका सरासर मतलब ये है कि हाई कोर्ट ने उस चीज़ को कंसिडर नहीं करा।
तो इस ज़मीन पर मुश्तरका तौर जितने भी तामीरात वहाँ जहाँ पर जो रिहाइश पजीर है इस वक्त वहाँ पर सबों ने एक एक चीज़ साथ में कब्जा किया है नाइन्टी के बाद के एक बंदे ने, जिसने फिर बाद में इसको कॉले में तब्दील कर किया और आ, जो प्लाट बंदी होती है उस करके उसको फरोख्त किया है।
नहीं नहीं, देखिए, दरअसल वहाँ हुआ क्या था माजी में ये तो रबी जानता है, लेकिन as per the documents, as per the statements issued by the authorities, इससे ये साबित होता है कि वो धीरे धीरे करके वो लोग आए। पहले एक आया, उसने प्लॉट बंदी की, धीरे धीरे लोगों को ज़मीन भेजी विदाउट एनी अथॉरिटी, फिर किसी और ने आया, फिर किसी और के पास गई, तो धीरे धीरे करके लोग वहाँ पे काबिज होते रहे। किसी के पास किसी के पास कुछ पेपर्स है, किसी के पास पैसे देने की रसीद है, किसी के पास तो कुछ भी नहीं है।
ये पैसे किसको दिए हैं उन्होंने?
पैसे उनने थर्ड पार्टीज को दिए, वो ना तो उसके मालिक थे, ना तो उसके कुछ और थे, ना उनके पास कोई अथॉरिटी थी, वो पैसे देते गए as per their statement and as per the authorities.
हमें बताइए कि आपके पास ये फाइल मौजूद है, जितने भी आज तक आपने आ, इसको परस्यू किया है इस केस को लेकर हाई कोर्ट में, ऑनरेबल कोर्ट में, तो हमें बताइए कि जो आ, 2003 का ऑर्डर है वो इसमें मौजूद है?
बिल्कुल। बिल्कुल।
और इसके साथ साथ मुझे बताइए कि अगर कोई रिसेंट कोई इंतखाब इसमें मौजूद है जो इनके नाम पर दिखाता है कि वो ज़मीन इनके नाम की है?
देखिए, इसमें कोई शक ही नहीं है कि ये ज़मीन इनकी नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। 2021 में वहाँ के वर्दी तहसीलदार साहब इनके पूरे म्यूटेशन कर देते हैं। म्यूटेशन में 256 कनाल्स इनकी आ, इनके हक में इंतकाल हो जाता है। उसके बाद तहसीलदार साहब जो कि उसी केस में एक फरीक है, वो ऑनरेबल हाई कोर्ट को लिखते हैं यहाँ से कि दो टू टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स कनाल में से वन हंड्रेड थर्टी सिक्स कनाल जो लैंड है उस पर कुछ लोग काबिज़ है। वो गैर कानूनी तौर से काबिज़ है या गैर कानूनी तौर से काबिज़ है, लेकिन काबिज़ तो है। उसमें से वन थर्टी सेवन कनाल्स में से सेवनटीन कनाल्स ऐसे हैं।
जिसमें मस्जिद शरीफ है, जिसमें रास्ता है, जिसमें पब्लिक यूटिलिटी की और बाकी बाकी सब चीज़ें हैं, वो सेवनटीन कनाल्स में है। बाकी जो बची कुछ ज़मीन है उस पर लोग काबिज़ है। लेकिन इसके बावजूद भी 119 कनाल ज़मीन है जो एक शायद ऑर्चर्ड है या क्या है, वो हमें डिमार्केट करके दीजिए है क्या, वो वहीं पे मौजूद है। क्योंकि 2021 में अगर म्यूटेशन हमारे हक में होती है 256 कनाल्स की, that means कि वहाँ पे ज़मीन है।
वो म्यूटेशन इसमें मौजूद है। मैं नाज़रीन को दिखाना चाहूँगा कि म्यूटेशन में ये दिखाया गया है कि ये अराजी जो है इसमें इस अराजी में इस अराजी में नाज़रीन ये म्यूटेशन है जो उस वक्त महकमा माल ने यहाँ पर हाई कोर्ट को वहाँ पर भेजा है और इस म्यूटेशन में बाज़ाब्ता तौर दिखा रहे हैं कि इनका इंतकाल हो चुका है दर्शन लाल पेसर पेसर स्वर्ण लाल लाला सोनलाल और ये जो है खुद काश्त खुद काश्त भी दिखाते हैं, लेकिन मैं ये कहूँगा कि ये म्यूटेशन में दिखा रहे हैं कि ये इनकी पुश्तैनी ज़मीन है और म्यूटेशन में दिखा रहे हैं कि दो सौ छप्पन कनाल है, लेकिन उस पर आ, चाहे वो लीगल आ, उनका कब्ज़ा है या इलीगल कब्ज़ा है उनका जिन्होंने उन वहाँ पर मकाना तामीर किए हैं, लेकिन वो दिखाते हैं कि ये दो सौ छप्पन कनाल में से एक सौ सैंतीस कनाल पर आ, एक तो तामीरात खड़ी कर दी गई है और इसी के साथ साथ वहाँ पर सत्रह कनाल अराजी पर जो है वो रास्ते बनाए गए हैं और मस्जिद शरीफ भी तामीर किया गया है।
बिल्कुल। बिल्कुल, क्यों मौजूद नहीं है? ये दे, ये देख ये देख लीजिए, ये म्यूटेशन है। हम हमारे पास हमारे पास सारी म्यूटेशन है। देखिए मेरे पास
लेकिन यहाँ पर काबिल गौर बात यह भी है कि एक सौ उन्नीस कनाल ज़मीन अराजी जो है जो खाली पड़ी है उस पर, वहीं पर ये आज लोग ये जो अशित लाल जी है, अशित खन्ना जी, ये अपनी शरीक हयात को लेकर वहाँ पर पहुँचे, सिर्फ यही इसी गर्ज से कि मैं वहाँ पर पूजा करूँ, अपनी पुश्तनी ज़मीन पर पूजा करूँ और पुश्तनी ज़मीन पर मैं वहाँ पर भी एक पैगाम भी जाएगा, क्योंकि उसकी पुश्तनी ज़मीन है ही और किसने कब्जा किया है इनकी माइग्रेशन के बाद वो अलग बात है।
एक सौ उन्नीस
लेकिन यहाँ पर आज के सिर्फ इसका एक ही गर्ज था कि मैं अपनी शरीक हयात को अपनी पुश्तनी ज़मीन में ले जाकर वहाँ पर पूजा करूँ और इसको अपनी ज़मीन दिखाऊं। अगर ये एक सौ तकरीबन एक सौ उन्नीस कनाल अराजी जो खाली पड़ी है तो आ, उसी का कब्जा क्यों नहीं दिया जाता है इनको? पहले तो उसी का कब्जा दिया जाता क्योंकि वो खाली पड़ा है, किसी के कब्जे में नहीं है। अगर वहां पर तामीरात खड़ी कर दी गई है तो ये इनका मानना है कि इनने ये भी कहा कि आज फिर एक बार हमें बेघर करने की कोशिश की जा रही है। और इनके लीगल एडवाइजर जो है इनने कहा कि हमने 2003 में आर्डर निकाला है और लगातार आपने आप, आप मुझे बताइए कि 2003 के आर्डर के बाद कोई आर्डर इंप्लीमेंट करने के लिए फिर कोर्ट से आ, निकला है?
देखिए 2003 में ऑर्डर हुआ कोर्ट से, कोर्ट ने ये ऑर्डर दिया कि डीएम को डायरेक्ट किया गया कि इस ज़मीन को as per the act of 1997 इसको परस्यू किया जाए। उसके बाद आ, कुछ चीज़ें हुई, इसी बीच दर्शन लाल खन्ना जी जो थे इनके वालिद साहब वो फोत हो गए। उसके बाद केस फिर चलता रहा।
आखिरकार 2022 में बहुत सा बीच बीच में बहुत सारे ऑर्डर्स हुए। रिसेंटली इन दिसंबर 2022 एक और ऑर्डर ऑनरेबल हाई कोर्ट पास करता है। वो कहते हैं कि आप सिक्योरिटी एजेंसीज की हेल्प लेके इस ज़मीन को रिट्रीव कीजिए, इनको वहाँ से इवैक्यूएट कीजिए, इसको मॉडिफाई कीजिए, जिस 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 तरीके से आप इसको परस्यू करना चाहते हैं इसको परस्यू कीजिए, but as per the act of 1997। ये ये दिसंबर 2022 का ऑर्डर है। हमने तो यस 2003 में कोर्ट ने एक ऑर्डर किया है।
कोर्ट ने डिसीजन दिया है कोई?
उस ऑर्डर में कोर्ट ये कहता है कि ज़मीन को रिट्रीव किया जाए।
वो ऑर्डर इसमें मौजूद है?
बिल्कुल मौजूद है, बिल्कुल मौजूद है।
जरा आप हमें दिखाइए, क्योंकि हम नाजरीन को भी बताना चाहते हैं कि कोर्ट ने 2003 में ऑर्डर इजरा किया हुआ है और उस ऑर्डर के मुताबिक ये ज़मीन को खाली करने के हिदायत भी दिए गए हैं और आ, जो इंतज़ामिया है उनको भी कहा गया था, कैटेगरी आप पढ़ पढ़ कर सुना सकते हैं।
ये देखिए, ये ऑपरेटिंग देखिए ये दो 2003 का ऑपरेटिंग पार्ट है। In view of the above consensus the writ petition is disposed of with the direction to district magistrate Baramulla to look into and consider the matter and pass appropriate orders strictly under law, including the provisions of Act of 1997. And on merits of the case, after parties are afforded an opportunity of being heard and associated with whole process, the whole process may be completed as far as possible within a period of three months.
तो उसके बाद तीन महीने के बाद भी अब, आ, नहीं हुआ था।
तीन तीन महीने के बाद तीन महीने के बाद तीन महीने के बाद कुछ नहीं हुआ।
उसके बाद क्या प्रोसेस हुई थी?
2022 में ऑनरेबल हाई कोर्ट एक और ऑर्डर पास करती है, उसका ऑपरेटिंग पार्ट ऐसे रहा। Meanwhile the official respondents are directed to ensure compliance of the order of dated 24 ग्यारह 2003, जो अभी का ऑर्डर है, हाई ऑनरेबल हाई कोर्ट 2022 में फिर कहती है इसको कंप्लाई किया किया जाए। And in furtherance thereof may avail assistance of any security agency, modification, vacation, alteration, security agencies की हेल्प लिया ली जाए। लेकिन ये ऑर्डर भी इंप्लीमेंट नहीं होता है। उसके बाद रिसेंटली अभी बस 12-15 दिन पहले एक और ऑर्डर ऑनरेबल हाई कोर्ट पास करते हैं। ऑनरेबल हाई कोर्ट उस ऑर्डर में कहते हैं, in the meantime order dated 16 December 2022 be complied with by the official respondents. तो इनको एक बार फिर डायरेक्ट किया जाता है कि आप 2022 का ऑर्डर इंप्लीमेंट किया जाए। 2022 का ऑर्डर ये था कि आप 2003 का ऑर्डर इंप्लीमेंट किया जाए, जिसमें उनको एक अपॉर्चुनिटी दी जाए और इस केस को डिसाइड किया जाए 1997 एक्ट में, इनको खदेड़ा जाए। क्योंकि और इसमें गौर करने वाली बात यह है, इस बीच, इस पूरे प्रोसेस के बीच जो वहाँ पे इलीगल ऑक्यूपेंट्स है या some of them legal occupants, वो सब ऑनरेबल हाई कोर्ट को अप्रोच करते हैं। ऑनरेबल हाई कोर्ट अप्रोच करते हैं विद their petitions. वो अपने ऑनरेबल हाई कोर्ट को अप्रोच करते हैं, कहते हैं कि जी हम वहाँ पे इस तरीके से उस तरीके से, लेकिन इवन दो इवन दो वो अप्रोच करते हैं फिर भी ऑनरेबल हाई कोर्ट ये कहता है कि इस ऑर्डर को इंप्लीमेंट किया जाए, इनकी ज़मीन रिट्रीव करी जाए। क्योंकि अगर ये ऑनरेबल हाई कोर्ट के पास गए हैं, और ये भी गौर करने वाली बात है कि वर्दी डिप्टी डीएम ने 2003 के ऑर्डर के कंप्लायंस में ऑनरेबल हाई कोर्ट को ये लिखा है, डिटेल्ड रिपोर्ट में ये लिखा है कि ये जो ये जो ऑक्यूपेंट्स वहाँ पे है, ये है वहाँ पे बाय वर्च्यू अपनी डीड्स, किसी के पास एग्रीमेंट है, किसी के पास कुछ है, वो सब honourable high that those on the record, record पे होने के बावजूद भी ऑनरेबल हाई कोर्ट कहता है उनको कि आप इंप्लीमेंट करो। दैट मींस कोर्ट उन चीज़ को कंसिडर करके कोर्ट को लगता है कि नहीं ये इन्हीं की ज़मीन है। अगर कोर्ट को जरा सा भी लगता कि नहीं ये लीगली वहां पे बैठे हैं, तो कोर्ट कभी हमारे फेवर में ऑर्डर पास नहीं करता। कोर्ट हैज ordered in our favour उसको ऑर्डर को इम्प्लीमेंट किया जाए। That's our only request. अगर ऑर्डर को इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंट कर लीजिए, क्यों नहीं कर रहे हैं? अगर तहसील वर्दी तहसीलदार साहब वहाँ खुद ऑनरेबल हाई कोर्ट को लिखते हैं कि 137 कनाल जो लैंड है वो किस वो ऑक्यूपेंट्स के अंडर है। चल लीजिए, ये बात भी हम मान लेते हैं, वो ऑक्यूपेंट्स के अंडर है। अब बात गौर की यहाँ पे ये है कि वो ऑक्यूपेंट्स लीगल ऑक्यूपेंट्स है, वो ऑक्यूपेंट्स इलीगल ऑक्यूपेंट्स है। चलिए उस हद तक भी हम रहने देते हैं, दैट सब जुडिस, चलो वो भी देख लेते हैं। लेकिन उसके मजीद भी अगर आप म्यूटेशन हमें देते हैं 256 कनाल्स की, वहाँ बचे 119 कनाल्स, वो तो कम से कम रिट्रीव कर दीजिए। अगर एक्टिव भी है, आपके पास अथॉरिटी भी है, पावर भी है, आपको सब कुछ दिया गया है, तो आप रिट्रीव क्यों नहीं कर रहे हैं? अगर ये पंडित जाएंगे कहाँ ये?
नाजरीन, बात कर रहे थे लीगल एडवाइज़र आशिर खन्ना जी के और इनका कहना है दो सौ छप्पन कनाल अराजी जो है इनकी पुश्तैनी ज़मीन जो है वहाँ का अलसबा कॉलोनी दोआबगा अचबल। तो इनका कहना है कि जो एक सौ उन्नीस कनाल अराजी अभी तक खाली है जिस पर कोई तामीरात नहीं हुई है और ना ही वहाँ पर किसी किस्म के दरख्त या कुछ और लगाए गए हैं, वो ज़मीन इनकी पुश्तैनी ज़मीन है फ़िलहाल एक सौ उन्नीस।
नहीं, माफ़ कीजिएगा, वहाँ पे दरख्त लगे हैं, लेकिन वो दरख्त दर्शन लाल खन्ना जी और उनके बेटों ने खुद लगाए हैं। वही दरख्त वहाँ पे मौजूद है। अगर आप किसी एक्सपर्ट को बुलाएंगे वो कहेंगे कि दरख्त कितने पुराने हैं।
तो इनका कहना ये भी है कि वहाँ पर जो बागात है वो बागात दर्शन लाल खन्ना जी ने आ, अपने टाइम में लगाए हैं, उस वक्त लगाए हैं और अभी भी वो मौजूद है वहाँ पर, कुआं भी वहाँ पर मौजूद है, मंदिर खंडर में तब्दील हो चुका है और आ, अभी भी वहाँ पर उसके वो जो असरात है, जो डेब्रिस है वहाँ पर मौजूद है और वहाँ पर जो कुआं है वो भी मौजूद है।
घर भी डेब्रिस।
लेकिन इनका कहना है कि हमें आ, कश्मीर में अपने वतन में आकर फिर एक बार बेघर न करें, हमारी अर्जी सुनी जाए, हमारी ज़मीन हमें वापस दी जाए ताकि हम अपना आशियाना बनाएं। हम आशियाना बनाकर यहाँ पर रहना चाहते हैं, हम खेती बाड़ी करना चाहते हैं, हम किसान के बच्चे हैं, किसान की तरह ही वहाँ पर काम करना चाहते हैं, हम अपने भाइयों के साथ मिलकर वहाँ पर रहना चाहते हैं, उनके साथ बैठकर दुख सुख में शरीक होना चाहते हैं। क्यों नहीं हमारी ज़मीन या तो फिर एक बार हमें बेघर करने की कोशिश की जा रही है। फिर एक बार जब हम चाहते हैं, हम दर दर के ठोकरें खाते हैं दूसरी रियासतों में और हम चाहते हैं कि हम अपनी रियासत में, अपने वतन में, अपनी मादरी वतन में रहकर हाँ यहीं पर हम अपना काम करें, अपना काम काज करें, अप, अपनों के साथ दुख सुख में शरीक रहें।